श्रीराम बद्निया, मैं अनक करनेक इंदोर उपासना केंद्र का हूँ, मद्यप्रदेश मैं बापु जी से कब जुड़ा ये मुझे तो मुझे पता नहीं क्योंकि मम्मी मुझे जबरदस्ती उपासना केंद्र ले जाती थी कि मैं मेरे छोटे भाई से जगणा न करूँ कोर्स कर रहा हूं जिस मैं मुझे अलग-अलग होटेल में अन डेली बेसिस काम करने का मोका मिलता है उसे हम ODC कहते है आउटओर केटरिंग ये बात 30 डिसंबर 2018 की है दोपहर को मुझे मेरे दोस्त दौरा फोन आये कि होटेल मारियेट में इवेंट है बार का चलेगा क्या मैंने तुरांत हा बोल दी क्योंकि मुझे बार में ही रूची थी और यह मेरा पहला बार का इवेंट था मैंने हा बोल दी कि हा मैं आ रहा हूं उसके बात वो मुझे रेगुलर कॉल करता गया कि आ रहा है ना आ रहा है ना तो मैं वो ही बोलता था कि हां आ रहा हूं आ रहा हूं फिर 31 डिसंबर को चार बजे होटेल पहुचना था तो मैं 3.30 पे घर से निकला मैं आधे रास्ते भी ने पहुचा होगा कि मेरे दोस्त का फोन तो मैंने गाड़ी रोकी और बात करने लगा तो वो सिर्फ एक बात बोला कि मत तु मता जरूरत नी अभी तो मैं दुखी हो गया फिर मैंने एक-दो दोस्तों को फोन लगा कि जो कहीं ने जा रहे थे कि कहीं चल रहे हो क्या घूमने क्योंकि मेरा मूड खराब हो गया था तो दोस्तों ने बोला कि अभी टाइम नी है घर के कोई ना कोई काम में वो बिजी है फिर उसका फोन कटा मैंने मम्मी को फोन लगा मम्मी को सब बता दिया कि ऐसा ऐसा हुआ है मैं घर वापिस आ रहा हूँ फिर मैंने गाड़ी चालू करी और मैं आधा किलोमेटर भी नही नहीं जा रहो और मेरी एक्सेलेटर केबल तूट गई है वो आए हम गैराज पर गाड़ी लेकर गए और हमने गाड़ी ठीक करवाई फिर ऐसे ही मैं दुखी था कि मैं कुछ कर ना लूँ इसलिए बापू ने मुझे पापा के साथ मैं घर पर भेजा कि ये कुछ गलत ना क अर्दू में तो ऐसा हुआ तो फिर अगले दिन मैंने मेरे दूसरे दोस्त को फोन लागे पूछा कि वो भी जो इवेंट में गया था कि मुझे क्यों नहीं बुलाया तो उसने कारण बताए कि बाइटेंडर से कुछ तो भी मतलब मिस कम्यूनिकेशन हो गया था कि साथ की जगे आठ साथ लड़को का चल रहा था तो यह हो गया तो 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 तीन में को कारण बताए कि तू नहीं आया यह अच्छा हुआ उसका यह भी एक सेंटेंस था कि तू इवेंट में नहीं आय तेरे लिए बहुत अच्छा हुआ क्योंकि फर्स्ट अफ ओल डिय जी उसकी उन मेरे फ्रेंड्स गय थे उन पर आ रहा था कि इनोंने लिया है सेकेंड ली जैसे बार का लाइसन्स होता है कि ट्वेल बजे ट्वेल नाइट तक ही वो सर्फ कर सकते हैं तो ऐसा ही था तो वो होटेल वालोंने बार शट कर दिया और जैसे लोग नशे में थे तो एक दूसरे को मारे बार काउंटर के अंदर आ रहे हैं तोड़ फोड कर रहे हैं कि हमें शराप चाहिए यह हो गया दूसरी बात और तीसरी बात यह हुआ कि जो इवेंट मैनेजर था वो ऐसा था कि थोड़ी सी भी गलती हो जाए तो लोगों को मतलब जो काम करना है उनको मार देता था यह तीन कारण होए कि उसने बुल्ला कि वो अच्छा वगो तु नहीं आया यह हुआ फिर मैंने बूछा कि तुम निकले कितने वजजे रात को वह बले चार बजे निकले हम रात को, चार बजे से फ़ चार बजे तक मैंने बोला ठीक है फिर हमना ही फोन होगी मैं फोन कटा फिर मुझे बाद में रियलाइज हुआ कि बापु ने मेरी एक्सलेटर केबल क्यू तोड़ी अगर मैं चार बज़े तूटती सुबह के चार बज़े तूटती तो मैं क्या करता ऐसे ही छोटे मोटे अनुभव आते रहते हैं हरियों स्री राम अमबजने नात संवित